आज आपको Crispy chicken Manchurian की बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी बताने वाली हूँ, जिसे आप कभी भी फटाफट से बनाकर खा सकते हो। बहुत ही आसानी से बनाना। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है आपका मेरे चैनल Swadisht khana में। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमने बोनलेस चिकन को छोटे छोटे पीस में करके ले लेना है। थोड़ी सी मैंने सब्जियाँ ले ली हैं, जिसको मैंने स्क्वायर पीस में कट करके ले लिया है, जिसमें मैंने टमाटर ले लिया है, अनियन और कैप्सिकम ले लिया है। इसको हमने साइड में रख देना है और जो हमने चिकन लेके रखा था उसके ऊपर हमने डाल देना है कुटी हुई काली मिर्च। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना, हल्का सा डालना है। उसके बाद हमने डाल देना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। मैं यहाँ पे जिंजर गार्लिक पेस्ट एक चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद हमने दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर ले लेना है। इसे डालने से जो हमारा चिकन होता है बिल्कुल क्रिस्पी बनता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर ले लिया है और इन सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हो, उससे भी चिकन बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो यहाँ सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। इसको हमने दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देना है। जब तक चिकन रेस्ट कर रहा है हमने तेल को गर्म कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने तेल डाल दिया पैन के अंदर और इसको हमने अच्छे से गर्म कर लेना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा चिकन के एक एक पीस को हमने तेल के अंदर डाल देना है और इसको बिल्कुल गोल्डन क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ देखिए एक साइड से बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसको पलट के हमने दूसरी साइड से भी बिल्कुल क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। यहाँ आप देख सकते हो जो हमारे चिकन है बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, बिल्कुल क्रिस्पी और गोल्डन हो गया है। अब इसको हमने तेल से बाहर निकाल लेना है और ऐसे ही हमने सारे चिकन को फ्राई करके ले लेना है। पैन के अंदर जितना भी तेल है उसको हमने निकाल देना है और एक छोटी चम्मच बस तेल उसके अंदर रखना है। उसी तेल में हमने डाल देना है अनियन, कैप्सिकम और हल्का सा हमने सौते कर लेना है। उसके बाद हमने डाल देना है टमाटर और इसको भी हल्का सा हमने भून लेना है। यहाँ हमारी सब्जियाँ हल्की सी भून चुकी है। अब हमने ग्रेवी की तैयारी कर लेना है। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे चिंग सीक्रेट का मंचूरियन मसाला मिक्स ले लिया है। ये सिर्फ दस रुपये का आता है। इसे डालने के बाद आपको अलग से ना सॉसेज ना स्पाइसेस कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ तक कि आपको इसके अंदर नमक डालने की भी ज़रूरत नहीं होती। बस इसके अंदर हमने एक गिलास पानी डाल देना है और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब जो हमने सब्जियाँ पका के रखी थी उसके अंदर हमने सारे ग्रेवी को डाल देना है। एक बार इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, जो हमने चिकन फ्राई करके रखा हुआ था वो हमने इसके अंदर डाल देना है और इसको भी एक बार अच्छे से चला लेंगे। इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए हमने पका लेना है। धीरे धीरे आप देखोगे कि जो हमारा सॉस है वो गाढ़ा होने लग गया है। तो एक बार इसको चला लेंगे और ये हमारा टेस्टी chicken manchurian बनकर तैयार है। फ्लेम को इस समय हमने बंद कर देना है, जैसे ये हल्का सा थिक हो जाएगा। तो लीजिए, ये बहुत ही ईजी टेस्टी हमारा chicken manchurian बनकर तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे। एक बार इस तरीके से chicken manchurian बनाकर जरूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगता है। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।